एक दिन शाम को सारा दिन खेलती रहती है ये नहीं के छोटे भाई को संभाले मा पता है मैंने आज होकी में पास के गाउं के लड़कों की दिन को हरा दिया वाँ मा पेरी बैटे सब्बास ये ले करो जा जा कर टाप ही खाला सपना खुशी से पिता के गले लग जाती है और बाहर चली जाती है मा बड़बड करती वहां से निकल जाती है लेकिन शाम को उन लोगों की घर कुछ लोग आते है अरे राम सुख्या जरा ये तो बतलाओ सपना के बारे में क्या सोचा है अरे का सोचना है मास्टर जी पढ़ रही है जिदना पढ़ सकती है पढ़े फिर शादी करवा देंगे कोई अच्छा सा गाओं का ही लड़का देख लेंगे अरे तुम तो उसके पिता हो तुमको कुछ नहीं पता मा घबरा जाती है अरे का मास्टर जी का पता नहीं का हो गया हम तो इनसे पहले ही बोल रहे थे कि लड़की की जात है संभाल लो अरे भाभी जी आप भी न कभी अच्छा भी सोच लिया करो अरे सपना क्या खेलती है होकी बड़े से बड़े आदमी भी नहीं जीत पाते हैं उससे कलगाउं में एक टीम आ रही है लड़कियों की होकी खेलने उसे भेज देना है वहाँ शायद कुछ बात बन जाए अरे ना ना मास्टर जी कोई खेल वेल नहीं करवाना है हम लोगों को वो भी सहर के लोगों के साथ तो बिलकुल भी ना सहर के लोगों को ना कोई भिरोसा नहीं होता मास्टर जी अरे कैसी बात कर रही हो सपना की मा बुरा आदमी तो हर जगह मिल जावेगा उसके लिए सहर का और गाउं का हाँ हाँ मास्टर जी हम लोग तयार है कल आ जाएगी सपना वकत से मा के लाख मना करने पर भी पिता सपना को हौकी टीम के लिए भीज देते है शाम को सपना वापस आती है लेकिन लटकी मूँ से और का हो गया? मार खाई हो का? कौन मारेगा? कौन मारेगा हमें? कोई मारवार खाकर नहीं आए आरा फिर सकल पर बारा क्यूं बज़े हैं बताओगी? देखो मा आप समझोगी नहीं बता कर फाइदा क्या है? आरा बिट्या रानी हम तो समझेंगे ना हमें ही बता दे सपना पापा के गले लग जाती है पापा मैं ना सिलेक्ट हो गई हूँ भारत की होकी टिम में खेलने के लिए आरा वाह यह तो बहुती खुसी की बात है मेरे बच्चे फिर मेरे गुडिया का है परसान है पापा मुझे दिलने जाना पड़ेगा आगे की प्रैक्टिस के लिए मा जो सारी बात सुन रही होती है जोर से चिलाती है सपना पिता की और देखती है अर देख सपना खेलने दिल्ली जाना है तो सिर्फ इसी सरत पे है कि आकर कल्ले से बेटे से चुप चाप शादी कर लेगी बॉल अर ठीक है ना कल्ले का बेटा तो बहुती समझदार है सरकारी नौकरी है उसकी मान गया वो तो सपना शादी कर लेगी सपना भी धीरू जो की कल्ले का बेटा था उसे जानती थी वो मन ही मन सोचती है कि शादी तो वैसे भी होनी है लेकिन मा की ये शर्ट मान गई तो जीवन जीने का एक मौका तो जरूर मिलेगा? हाँ हाँ, मुझे मन्जूर है तो कल मैं उन लोगों को बुला लू पिता और सपना दोनों एक दुसरे को देखते हैं मा ठीक है ना, बुलाने की क्या जूरत है वो लोग पसंद कर रहे हैं ना मुझे, वही ठीक है बस आप तो मेरा दिल्ली का बैक पैक कर दो सपना दिल्ली जाती है दिल्ली टीम के लिए खेलने के लिए सपना खूब अच्छा खेलती है और गोल्ड मेडल जीत कर आती है जब वो गाव आती है तो उसका जोरदार स्वागत होता है हर कोई सपना सपना चिल्ला रहा होता है और सपना के पापा तुम्हारी बेटी ने तो गाउं का नाम रोशन कर दिया है गाउं की तरफ से तुम लोगों को गाउं में पक्का मकान और सपना को परिशद में पक्की नौकरी देने के लिए हम तयार है अरा वाँ वाँ पक्का मकान ये तो बहुत अच्छी बात है लेकिन सपना की नौकरी नहीं चाहिए हमें हाँ कैसे बात करी हो सपना के माँ लड़की की नौकरी रहेगी तो अपने पैरों पर खड़ी रहेगी किसी के आगे जुकने की जरूरत ना पड़ेगी अरे चुप रहो, हम तो नौकरी ना करते हैं, पर मजाल है कि किसी के आगे जूके हो, नाना, हमरी बेटी नौकरी नहीं करेगी पिता लाग समझाते हैं, लेकिन मा नहीं मांगती, और फिर वो दिन भी आ जाता है, जब सपना को, अपने कहे अनुसार लड़के से शादी भी करनी पड़ती है, ससुराल में ए बहू, तू रोज रोज सुबा कहां जाती है, घर का सारा काम निप्टा कर कहां भागती है, मा का घर तो पासी है, वहीं निकल जाती है, क्या नहीं मा जी, मैं हौकी खिलने जाती हूँ, मुझे खिलना पसंद है खेलना पसंद है अरे कैसी बात कर रही है बहू शादी के बाद तो कोई लड़की खेलती फेलती नहीं है वो घर का कामकाज देखती है सपना कुछ नहीं कहती वो एक रोज कमरे में अपनी अलमारी ठीक कर रही होती है कि तब सुनो वो जो लटक राया न क्या बोलता है उसे मडल सपना पती की बात सुनकर खुश हो जाती है उनकी पास जाती है मैं सोची रही थी कि तुमने कभी पूछा क्यो नहीं ये मडल है मैंने जीता है पता है हाकी में बड़ा मैदान बहुत से लोग दो टीम और फिर शुरू होता है जुनून पता है लगता है जैसे बस जंदगी यही है खेलते रहो भागते रहो दाडते रहो और लक्ष को पालो सुनना मैंना भारत ये टीम के लिए खेलना चाती हूँ मा मा ए मा या तो आजरा सपना हैरान हो जाती है कि ये क्या हो गया पती अचानक से मा को क्यों बुला रहा है हाँ बेटा क्या क्या हो गया का है गला फाड रहे हो मा ये सपना क्या कह रही है आरा बीवी तो बोलती ही रहती है बेटा लेकिन क्या हो गया चिल्ला क्यों रहे हो ऐसा क्या बोल दिया इसने मा ये बोल रही है कि इसको खेलना है भारत ये टीम के लिए सपना डर जाती है नहीं नहीं माजी मैंने कहा कि मैं चाती हूँ कि वो मैं बोला था ना शादी के बाद कोई खेलता नहीं घर का काम का आज देखता है लेकिन फिर भी सपना पती की तरफ देखती है, जो मा की तरफ देख रहा होता है, उसे गुस्सा तो आता है लेकिन करती भी तो क्या, सास के सामने कैसे पती की क्लास लगाती? अरे बेटा, आब क्यों घुरे जा रहे हो बहु को? मा, अभी इस बात का फैसला करके जाना, वरना ये तो तेरे कमरे से जाने के बाद मुझे है अब चुप हो जाईए आप, छोटी सी बात का बतंगड मत बनाएए छोटी सी बात? बहु, ये कोई छोटी बात नहीं है जो लड़की दिल्ली के लिए गोल्ड मैडल ला सकती है, वो देश के लिए भी तो गोल्ड ला सकती है ना? हम लोगों को किसी चीज की कमी नहीं है बहु, घर का काम तो कोई भी कर लेगा लेकिन देश का नाम रौशन करने के लिए सपना चाहिए जा बहु, तेरी ट्रेनिंग का सारा इंतजाम तेरे पती ने कर दिया है जा खेल और देश का नाम रौशन करें सपना की आँख में आसु आ जाते हैं वो सोचती है कि बेटियों को माईके के सारा